साल 2021 10-12 दिनों में ख़त्म होने वाला है और इस साल हमें एक से एक तगड़े स्मार्टफोन मिले जो कि अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी वैल्यू फॉर मनी थे। और I think अब कोई भी फ़ोन लॉन्च नहीं होने वाला है। जो लास्ट फ़ोन लॉन्च हुए वो मोटो G31 वगैरह और इन्फिनिक्स के जो फ़ोन्स थे वही लॉन्च हुए हैं। तो आज की सिंगल वीडियो में मैं आपको एकदम कंफ्यूजन क्लियर करके, मतलब बोल नहीं रहा हूँ, अगले 5 6 7 मिनट आप वीडियो के देख लेना, एकदम कंफ्यूजन क्लियर करके आपको 10,000 के अंडर, 15,000 के अंडर, 20,000 के अंडर, मतलब तीन कैटेगरी मैंने सेलेक्ट की है। इनके अंदर जो बेस्ट फोन्स हैं जो मेरे को आज तक लगे और अभी भी आप उनको परचेज कर सकते हो, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और एकदम कंफ्यूजन रहेगी नहीं कि आप ये उसमें बढ़िया ये, मैं आपको डायरेक्टली बता दूंगा कि आप ये ले लीजिए, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो हे व्हाट्सअप पीपल, मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हैं Technicalvishal यूट्यूब चैनल, जिसे अभी फिलहाल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, नहीं किया ना, देख लो, मैं जानता हूँ, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, नए नए वीडियोस में लाता रहे। तो सबसे पहले अगर हम 10,000 के नीचे बात करें तो कई सारे फ़ोन्स आते हैं कई सारी अलग अलग कंपनियों की तरफ से। मोटो की तरफ से आपको मोटो E40 मिलता है, Realme C21Y मिलता है, इन्फिनिक्स का Hot 11 मिलता है, टेक्नो पोवा मिलता है, माइक्रोमैक्स In2 भी मिलता है, और माइक्रोमैक्स से दो और है, In1 और In Note 1, जो कि मैं बोलूँगा कि उन पर मेरे को ट्रस्ट नहीं है अभी फिलहाल। और Redmi की तरफ से आपको Redmi 9 Power, Poco M3 मिलते हैं, जो कि महंगे हैं, मतलब एक एक दो दो हज़ार रुपये महंगे हैं, 10,000 से ऊपर के हैं, 11-12 के हैं। तो ये सभी फ़ोन्स आपको फिलहाल मिल जाते हैं 10,000 के अराउंड, जो कि अगर आप इनमें से भी कोई फ़ोन ले लेते हो तो वो भी आपके लिए बढ़िया है, बट हमें तो जानना है एकदम बेस्ट। तो जो मैंने 6-7 फ़ोन अभी आपको बताया वो सभी एकदम बढ़िया है अपनी अपनी जगह पे, लेकिन हम ढूंढ रहे हैं यहाँ पे बेस्ट। तो दो फ़ोन्स मैंने निकाले हैं जो कि आपके लिए आज के टाइम पे भी काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है और आप उनको परचेज कर सकते हो। पहला फ़ोन है टेक्नो पोवा। I think बहुत सारे लोग इसको नहीं एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि टेक्नो पोवा कैसे बता दिया, तो बट यार ये सबसे पहले ये 9,500 में मिल रहा है आपको, 4 GB 64 GB, 6000 mAh की बैटरी है, 18 वाट की फास्ट चार्जिंग है, 6.8 इंच का I know HD display है, लेकिन पंच होल है, मतलब बड़ा तो है कम से कम 6.8 इंच का। Helio G80 मिलता है जो कि 10,000 के अराउंड I think आज भी काफ़ी कैपेबल प्रोसेसर है। 16 मेगापिक्सल का मेन है, 2-2 के AI macro वगैरह दिए, यूजलेस है, बट 16 का मेन है, 8 की सेल्फी है। और ओवरऑल अगर आप देखते हो 9,500 के हिसाब से इसमें ऐसी एक भी चीज़ नहीं है जिसको मैं बोल दूँ कि वहाँ पे थोड़ा लैग कर गया या फिर वहाँ पे लैग कर गया। डिस्प्ले वाला ही पार्ट है, आपको फुल HD नहीं मिलती है। और I think Micromax के फ़ोन को अगर हम छोड़ दें तो किसी भी फ़ोन में अभी फुल HD display नहीं है। दूसरा है जिसे मैं बोलूँगा कि आप इसको टेक्नो से भी ऊपर रख सकते हो, वो है मोटो E40। अभी अभी कुछ दिनों पहले ये फ़ोन लॉन्च हुआ है, इसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो मैंने दिया हुआ है। फ़ोन आपका 9.5 का लॉन्च हुआ था, बट अभी फिलहाल प्राइस इसकी 10,000 हो चुकी है। 10,000 के हिसाब से 6.5 इंच की HD+ display है, बट ट्विस्ट ये है कि पंचोल भी है और 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है। यूनिसॉक T700 processor दिया गया है, जो कि आप बोल सकते हो कि Helio G88 के एकदम हेड टू हेड, एकदम उसके कंपेरिजन में आप बोल सकते हो। 4 GB 64 GB की रैम और रोम है। इन्फिनिक्स वाले फ़ोन में एक चीज़ कमजोर थी, वो था उसका कैमरा सेटअप, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है। E40 में आपको एकदम 48 मेगापिक्सल का मेन मिलता है, 2 का मैक्रो डेप्थ यहाँ पे भी दिया गया है, 8 की सेल्फी है। और जो मोटोरोला के फ़ोन्स की जो हमेशा से कमाल बात रहती है वो उनका OS Android 11 है, आपको आफ्टर the box मिलता है और स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आता है। तो मेरी लिस्ट में अभी 10,000 के अंदर जो बेस्ट फ़ोन है वो बनता है मोटो E40।
तो चलिए अब देखते हैं 15,000 के अंडर आपको कौन सा बेस्ट फ़ोन इस टाइम मिल सकता है। तो यहाँ पर फ़ोन्स थे वो है Realme 8i, Moto G31, Moto G51 5G जो अभी अभी लॉन्च हुआ है, Moto G40 Fusion जो कि काफ़ी पहले लॉन्च हो गया था, और Redmi Note 10s। और इनके अलावा भी कई और सारे फ़ोन्स थे, बट मेरे को नहीं लगा कि यार वो इस लिस्ट में ऐड करने चाहिए, क्योंकि यार उनमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम थी। ओवरऑल इन सभी फ़ोन्स में सभी फ़ोन एकदम बढ़िया है, बट फिर भी आपको बेस्ट बताता हूँ। तो अगर आपको केवल 5G चाहिए, मतलब 5G चाहिए लेकिन और सारी चीज़ों में कंप्रोमाइज़ नहीं हो, तो मैं बोलूँगा Moto G51 5G आप देख सकते हो, ओवरऑल एक बढ़िया फ़ोन है। बट अगर हम नॉर्मल के लिए बोलें तो वो विनर है, वो है Redmi Note 10s। अब बताता हूँ कैसे। 6.4 इंचेस का Full HD plus AMOLED display है, ब्राइटनेस वगैरह अच्छा है, नॉर्मल 60 हर्ट्ज का है, फुल 120 हर्ट्ज आपको नहीं मिलेगा। 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और अल्ट्रा वाइड एंगल सब कुछ दिया गया है, 13 की सेल्फी भी है। Helio G95 है जो कि ऑलरेडी एक पावरफुल प्रोसेसर है, 5000 mAh की बैटरी है, 33 वाट की फास्ट चार्जिंग है, ग्लास बिल्ड है और ओवरऑल अगर आप देखते हो तो एकदम प्रीमियम फ़ोन की तरह दिखता है। बस जो प्रॉब्लम है वो है इसका UI, MIUI यहाँ पे डला हुआ है, तो वही थोड़ा सा पीछे वाली बात है। नहीं तो ओवरऑल अगर आप देखते हो तो डुअल स्पीकर हो गया, side mounted fingerprint scanner, camera, display, हर चीज़ एकदम ऑन the point लगी और प्राइस भी एकदम जस्ट 15,000 के नीचे है, 14,500 या 15,000 में आपको मिल जाएगा। और जो दूसरा फ़ोन है, एक और फ़ोन इस लिस्ट में काफ़ी उभर के आया है और बहुत सारे लोगों ने खरीदा हुआ है, वो है Moto G40 Fusion 6GB plus 128GB। ये जनरली आपको 15,000 में मिल जाता है। और देखो जितने भी फ़ोन्स मैंने अब तक बताए या फिर आगे बताने वाला हूँ वो सभी मैंने एकदम नॉर्मल प्राइस पे बताए हैं। सेल्स में फ़ोन्स की प्राइस ऊपर नीचे हो जाती है, कोई नीचे आ जाता है, कोई थोड़ा ऊपर, तो वहाँ पे चीज़ें बदल जाती हैं, बट जो अभी नॉर्मल प्राइस है उसको बता रहा हूँ। तो Moto G40 Fusion काफ़ी तगड़ा है, बस लैक ये है कि यहाँ पर आपको LCD display मिलती है 6.8 इंचेस की, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, अल्ट्रा वाइड भी है, 16 की सेल्फी है, स्नैपड्रैगन 732G है, 6000 mAh की बैटरी है और 18 वाट की फास्ट चार्जिंग है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, सिंगल स्पीकर वगैरह दिया गया है और ग्लास बिल्ड नहीं है, तो इसलिए ये दूसरे नंबर पे रखा है मैंने। और सभी फोन्स की मैं एकदम डिटेल नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी और मेरे भी गले में थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है, तो अभी इतनी इन्फॉर्मेशन वो आप जान लीजिए। 15 के अंदर बेस्ट है Redmi Note 10s, 10 के अंदर मैं बोलूँगा Moto E40। Micromax के फ़ोन्स को मैं बोल सकता था बट मेरे को अभी फिलहाल उन पर रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि अपडेट और आगे का मेरे को नहीं मालूम, बैटरी के साथ भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम चल रहे हैं। वैसे अगर आपको ये वाला तरीका वीडियो का अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो, इससे कोई आपका पैसा वैसा खर्च होने वाला नहीं है। अब चलते हैं अपनी लास्ट कैटेगरी जो है अंडर 20,000 बेस्ट स्मार्टफोन। तो यहाँ पे कई सारे फ़ोन्स हैं और यहाँ पर एकदम असली वाला कंपटीशन है। Redmi Note 10 Pro Max जो कि लेजेंडरी फ़ोन में बोलूँगा, Realme 8 Pro है, Moto G60 6GB plus 128GB है, गेमिंग लवर्स के लिए Poco X3 Pro है और Realme X7 5G है और iQOO G3 5G है। तो मतलब दो 5G phones भी इस लिस्ट में है। तो अगर इनमें से भी अगर आपके पास कोई भी फ़ोन है तो वो ऑलरेडी बहुत बढ़िया फ़ोन है, बट फिर भी हम बेस्ट की जानने की कोशिश कर रहे हैं तो उसके लिए बताता हूँ। तो सबसे पहले एक डिपार्टमेंट अलग कर देते हैं गेमिंग का, और गेमिंग वाले डिपार्टमेंट में आएगा आपका Poco X3 Pro, Snapdragon 860 है, UFS 3.1, LPDDR4X है, मतलब ओवरऑल गेमिंग के लिए बढ़िया फ़ोन है। बट अगर आप ओवरऑल देखते हो हर मामले में तो वो उतना बढ़िया नहीं है। और पुरानी लिस्टों की तरह इस प्राइस में भी दो विनर्स निकल के आते हैं। पहला है Redmi Note 10 Pro Max, और ये तो होना ही था यार, मतलब इस साल Redmi की जो Note 10 Pro और Pro Max वाली जो फोन है एकदम लेजेंडरी बन गया है यार। 6.4 इंच के फुल HD plus display भी है, सुपर AMOLED भी है और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है, 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट वगैरह भी है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन है, फ्रंट में भी ग्लास है, बैक में भी ग्लास है, और मतलब डिटेल आप में से ज़्यादातर लोग जानते हैं। 108 MP main, 32 selfie और स्नैपड्रैगन 732G है, 5000 mAh की बैटरी, 33 वाट की फास्ट चार्जिंग। मतलब जो डिटेल्स है वो ज़्यादातर लोग आप में से एकदम याद ही कर चुके होंगे। तो ओवरऑल बेस्ट फोन है, 20,000 के अंडर 6 GB plus 128 GB इसका मिल जाता है। बट जो दूसरे नंबर पे है वो यार इससे भी ज़्यादा पावरफुल है, बस वो पीछे रह जाता है तो वो उसकी अपनी डिस्प्ले से रह जाता है। ये है iQOO G3। यहाँ पर आपको यार 6.5 इंच के करीब का आपको फुल HD display मिलता है 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। बट प्रॉब्लम ये है कि ये एक IPS LCD display है और पंच होल के साथ नहीं आता है, वाटर ड्रॉप के साथ आता है, तो इसलिए ये दूसरे नंबर पे मैंने रख दिया है। और यहाँ पे जो प्रोज हैं वो काफ़ी सारे हैं यार। यहाँ पे यार स्नैपड्रैगन 768G मिलता है, जो कि इस प्राइस के अराउंड Poco X3 Pro के बाद ये सबसे ज़्यादा फास्ट फोन बन जाता है। UFS 3.1 की स्टोरेज है, 4K 60 FPS तक की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और 4500 mAh के करीब बैटरी और 55 वाट की सुपर फास्ट चार्जिंग है। तो ओवरऑल अगर आप देखते हो तो Redmi Note 10 Pro Max तो है ही एकदम लेजेंडरी फोन है। उसका जो मैक्रो कैमरा भाई हो क्या कहने, एकदम यार करीब ही चला जाता है ऑब्जेक्ट के। और उसके बाद ये iQOO Z3, तो मतलब अभी 15, 20 और 10,000 के अराउंड मैंने जो अपनी तरफ से जो मेरे को लगते हैं बेस्ट फोन्स है वो मैंने आपको बताए। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, बेल आइकन दबाओ, फ्री का माल है, एकदम लूट लो इसको। मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।